मनपा की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। निधि के अभाव में अनेक प्रभागों के विकास कार्य रुक गए हैं। दूसरी ओर पानी के बिलों का कुल बकाया एक सौ सतानवे दशमलव चौसठ करोड़ रुपए है। इसमें कई वर्षों से बकाया नहीं भरने वालों का भी समावेश है। इनमें से इक्कीस हजार नौ सौ सतहत्तर कनेक्शन धारकों पर निन्यानवे करोड़ नौ हजार रुपए का बकाया है, जिनकी जलापूर्ति खंडित कर दी गई है। शहर में तीन लाख साठ हजार के आसपास नल कनेक्शन धारक है। पुराने बकाया को छोड़कर वर्ष 2020-21 में 175 करोड़ के पानी के बिल की वसूली का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। पिछले वर्ष नवंबर माह के आखिरी तक बयानवे दशमलव चालीस करोड़ रुपए की वसूली की गई थी। वहीं इस वर्ष इस अवधि में छियानवे दशमलव इक्यावन करोड़ रुपए की वसूली हुई है। वहीं इस वर्ष इसी अवधि में छियानवे दशमलव इक्यावन करोड़ रुपए की वसूली हुई है। नागपुर शहर में प्रतिदिन 675 एमएलडी पानी की आपूर्ति की जाती है, लेकिन शहर में बड़ी संख्या में अवैध नल कनेक्शन है, जिससे प्रशासन को अपेक्षित वसूली नहीं हो रही है। जिन लोगों पर पानी के बिलों का वर्षों से बकाया है, उनमें बड़े बकायेदारों का भी समावेश है। इनमें सरकारी कार्यालय, व्यावसायिक प्रतिष्ठान शामिल है। मनपा ने पानी का बिल नहीं भरने वाले उपभोक्ताओं के लिए बकाया राशि में 50% माफ करने की योजना लागू की थी, लेकिन इसे प्रतिसाद नहीं मिला। वर्षों से पानी का बिल नहीं भरने वाले बकायादारों से वसूली के लिए मनपा ने अभियान चलाया है। उन पर जुर्माना लगाकर उनके नल कनेक्शन काटने की कार्रवाई की जा रही है। यह कार्रवाई मनपा के सभी जोन में शुरू है। इस कार्रवाई को टालने के लिए नागरिकों से बकाया राशि भरने की अपील मनपा ने की है।